StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मणिपुर के अंदर जो हिंसा हो रही है इसको लेकर दो दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था, ये आप देख सकते हो। यहाँ पर हमने कॉजेस की बात की थी, एग्जैक्टली कारण क्या है, इमीडिएट कारण क्या है, वो हमने इसके अंदर जाना था। लेकिन ये वीडियो आप में से बहुत लोगों ने देखा और बेसिकली क्या हुआ कि आप में से कई लोगों ने, स्पेशली मणिपुर के लोगों ने बहुत सारा मैसेजेस किया था मुझे इंस्टाग्राम से लेकर कई जगह, और उसमें और भी चीज़ें बताने की कोशिश की। तो मैंने इसको और थोड़ा सा स्टडी किया और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे the root cause of the conflict. मतलब कि मणिपुर के अंदर जब हम ट्राइबल्स की बात करते हैं और जो नॉन ट्राइबल्स हैं, मतलब नॉन ट्राइबल हो गए आपके मैतीस और जो ट्राइबल पीपल हैं उनके बीच में इतना ज्यादा डिवाइड क्यों है, इतना ज्यादा ट्रस्ट इश्यूज क्यों हैं, उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है। मतलब कि जब ब्रिटिशर्स थे तब उन्होंने Christian Missionaries का कैसे फायदा उठाया, कैसे डिवाइड करने की कोशिश की, वो सारी चीजें मैं आपको डिटेल से वीडियो में बताऊंगा। काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वाला जो बैच है हमारा कल से स्टार्ट हुआ है, आपके पास मौका है इसको ज्वाइन करने का, क्योंकि इस पर्टिकुलर बैच में प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी आपको कराई जाती है। और खास बात यह है कि अगर आप ये बैच लेते हैं और प्रीलिम्स क्रैक कर लेते हैं तो हमारा जो मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम है, जिसके तहत आपको दिल्ली के StudyIQ हेडक्वार्टर बुलाया जाएगा, यहाँ पर रहने की सुविधा, खाने की सुविधा और मेंस का ऑफलाइन प्रिपरेशन आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी और बैच लेना हो, 2025 का बैच हो गया, एनसीईआरटी, ईपीएफओ का crash course, just use the code Ankit live to get maximum discount हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखो, जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि मणिपुर के अंदर ये जो पूरा इतना बड़ा वॉयलेंस हुआ है, मतलब कि ऐसे ऐसे तस्वीरें आ रही थी, जो घर घर जलाए जा रहे हैं, जो जो रिलीजियस प्लेसेस हैं वो जलाए जा रहे हैं, इस तरह के जो दृश्य सामने आ रहे थे, बहुत ज्यादा दुख हो रहा था। मैरी कॉम ने भी यहां पर कह दिया कि my state is burning. तो इमीडिएट अगर हम रीजन देखें, मतलब तुरंत अगर हम कारण देखें, तो वो दिखता है बेसिकली मणिपुर हाई कोर्ट के द्वारा जो 27 मार्च 2023, मतलब कि जस्ट एक महीने पहले मणिपुर हाईकोर्ट ने यहां पर एक जजमेंट दिया था और उस जजमेंट के अंदर यह कहा कि जो मैती कम्युनिटी है मणिपुर में, जो डोमिनेंट कम्युनिटी है, 50% से ज्यादा पॉपुलेशन मैती कम्युनिटी की है, तो हाई कोर्ट ने यह ऑर्डर दे दिया कि उनको यहां पर एसटी का स्टेटस मिलना चाहिए, स्केड्यूल्ड ट्राइब्स का स्टेटस मिलना चाहिए। इसके लिए उन्होंने चार हफ्ते का समय दिया स्टेट गवर्नमेंट को और कहा कि आप जो रिकमेंडेशन है वो यूनियन गवर्नमेंट को भेज दीजिए फॉर द रिकंसिडरेशन. और उसके बाद जो जो ट्राइबल पीपल हैं वो इससे खुश नहीं थे, वो इस जजमेंट से खुश नहीं थे, तो वो एक इमीडिएट कारण आप कह सकते हैं कि तुरंत का ये जो इतना बड़ा वॉयलेंस का कारण है वो देखने को मिल रहा है। लेकिन इसकी जो सच्चाई है, ये जो पूरे मैटर की सच्चाई है वो आपको मिलेगा हिस्ट्री में, इतिहास में। यहां पर आपको समझना है कि मणिपुर का जो पूरा ज्योग्राफिकल बैकग्राउंड है, ये जो पूरा ज्योग्राफी आप देख रहे हो मणिपुर का, उसमें कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली अभी के लिए आप ये समझिए कि मणिपुर की जब हम बात करते हैं तो वहां पर जो डोमिनेंट पॉपुलेशन है वो आपका मैती की मिलती है। 50% से ज्यादा पॉपुलेशन मैती की है, ये नॉन ट्राइबल्स हैं, ठीक है। मैं आपको और अच्छे से डिटेल में बताऊंगा, लेकिन इसके अलावा जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनकी संख्या 42% के आसपास आपको देखने को मिलेगा, जो हिल एरियाज में रहते हैं। अब अब इसमें जो सबसे ज्यादा बड़े ट्राइबल्स हैं उसमें आपको दो ध्यान रखना है, वो है आपका जो नागाज हैं और कुकीज, ये ट्राइबल पॉपुलेशन है बेसिकली। इस तरह के कई सारे आपको सब ट्राइबल पॉपुलेशन देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहां पर ज्योग्राफी और एथनिसिटी ये आपको समझने की जरूरत है, जिससे आपको पूरा चीजें समझ में आने लगेगा कि जो मैती कम्युनिटी है और जो ट्राइबल पीपल हैं उसमें इतना ज्यादा डिवाइड क्यों है। देखो जो ज्योग्राफी है ना मणिपुर का, ये आप देख सकते हैं अगेन इस मैप के माध्यम से, यह है आपका मणिपुर और इसकी लोकेशन ध्यान रखिएगा, नागालैंड, आसाम और मिजोरम के साथ इसका बॉर्डर जुड़ता है और, और जो म्यांमार है उसके साथ इंटरनेशनल बॉर्डर जुड़ता है, ठीक है। इसकी कैपिटल इंफाल है। तो बेसिकली ये जो आप देख रहे हो राइट साइड में, ये जो जो मणिपुर है इसमें बेसिकली वैली और हिल ये आपको समझना है। मतलब हिल जब मैं कहता हूं तो यहां पर ज्यादातर अगर आप एरिया देखोगे मणिपुर में वो हिल एरियाज है और एक 10% के आसपास लगभग एरिया है उसको हम कहते हैं वैली, ठीक है। मतलब प्लेन या वैली वाला जो एरिया ना, एक तरह से आप कह सकते हो, ये इंफाल वाला जो आप देख रहे हो ना सेंटर में, ठीक है, ये आपका वैली वाला एरिया है। तो बेसिकली क्या है कि 10% एरिया वैली वाला है और बाकी 90% एरिया यहां पर जो आप देख रहे हो ये बेसिकली हिल एरियाज है। तो ये डिवाइड है। अब टोटल एरिया आप देखो इसमें से 22,327 स्क्वायर किलोमीटर ये मणिपुर का टोटल एरिया है, जो कि 10%, अब मैंने आपको देख सकते हो 22,000 में से 2200 स्क्वायर किलोमीटर ये आपका वैली वाला एरिया है, ठीक है, 10% एरिया जो मैंने आपको बीच में सेंटर में बताया, और बाकी का 90% हिल वाला। लेकिन यहां पर देखिए चीज क्या है कि 10% एरिया में, ये जो वैली वाला एरिया है, 10% एरिया में लगभग आपको 57% पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। मतलब जितनी मणिपुर की पॉपुलेशन है उसका 57% पॉपुलेशन ये 10% एरिया में ही रहती है, जिसमें सबसे डोमिनेंट कौन है? मैती, जो मैंने आपको बताया, ठीक है, नॉन ट्राइबल्स, ठीक है। और बाकी का जो 90% एरिया है वहां पर जो पॉपुलेशन रहती है वो है करीब 42% के आसपास, and they are basically tribal population, जिसमें नागाज और कुकीज ये मेजर ट्राइबल पॉपुलेशन ये आपको देखने को मिलेगा। और फिर मणिपुर के अंदर मैं आपको ये भी बता दूं मुस्लिम पॉपुलेशन भी है बेसिकली, क्योंकि देखो जब हम बात करते हैं मैतीज की, ठीक है, तो Meiteis are basically डोमिनेंट उसमें आपको हिंदूज देखने को मिलेंगे। और जब हम बात करते हैं ट्राइबल्स की तो उसमें जो डोमिनेंट है बेसिकली क्रिश्चियंस देखने को मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा अगर हम मुस्लिम पॉपुलेशन की बात करें तो क्या हुआ था कि प्री पार्टीशन के समय जब ईस्ट बंगाल था, ईस्ट पाकिस्तान था बेसिकली आप कह सकते हो बांग्लादेश वाला जो एरिया हो गया, वहां से बहुत से लोग माइग्रेट किए थे यहां पर मणिपुर के अंदर। तो लगभग आठ परसेंट पॉपुलेशन वो वाली भी है जो कि मुस्लिम्स हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर इशू क्या है, देखो इशू ये है जो मैतीज हैं they are basically Hindus, Vaishnavite Hindus, ठीक है। So they are not only debarred from special constitutional privileges granted to the scheduled tribe. मतलब मैं बेसिकली आपसे यह कहना चाह रहा हूं कि जो मैतीज यहां पर इम्फाल वाले वैली में जो रहते हैं, दस परसेंट एरिया में रहते हैं, जिनकी आ, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, उनको बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स नहीं है। जैसे कि वो हिल एरियाज में अगर जाकर सेटल होना चाहते हैं तो नहीं हो सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस हैं और ये सारी चीजें बेसिकली की गई हैं through land reform act. Basically land reform act के तहत जो है जो मैतीज हैं वो बाकी एरियाज में जाकर सेटल नहीं हो सकते। एक तो ये हो गया, ठीक है, वो ट्राइबल पॉपुलेशन नहीं है। और मैंने आपको क्या बोला था कि मणिपुर हाईकोर्ट ने क्या जजमेंट दिया कि यहां पर उनको स्केड्यूल्ड ट्राइब का जो स्टेटस है वो दिया जा सकता है। तो I hope कि आप अब आप चीजों को कनेक्ट कर पा रहे होगे। फिर इसके साथ साथ दूसरी तरफ अगर हम देखें ट्राइबल पॉपुलेशन का, Nagas, Kukis, they are basically Christians, forty two percent के आसपास है इनकी पॉपुलेशन। वो बेसिकली रहते हैं हिल एरियाज में, लेकिन उनके पास अधिकार है कि अगर वो हिल एरिया से वैली में आना चाहें तो वो यहां पर आकर सेटल हो सकते हैं। आ रहा है समझ में आपको? मतलब एक तरफ मैतीज हैं जो इम्फाल वैली में रहते हैं, जिनके पास कई, जिनके ऊपर कई सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं, हिल एरियाज में नहीं जा सकते, इस तरह के कई सारी चीजें देखने को मिलेंगी। लेकिन वहीं जो, जो ट्राइबल पॉपुलेशन है, नागाज, कुकीज, वो हिल एरियाज में तो रहते ही हैं, लेकिन उनके पास फ्रीडम है कि वो कहीं पर भी जाकर जो है सेटल हो सकते हैं। This is one of the primary reason जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि यहां पर जो मैतीज हैं और जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उन दोनों के बीच में गैप, जो ट्रस्ट इश्यूज हैं, जो डिस्ट्रस्ट है, वो आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। लेकिन यहां पर एक सवाल आपके मन में डेफिनेटली आना चाहिए कि जब मैंने आपको बोला जो ट्राइबल पॉपुलेशन है दे आर लार्जली क्रिश्चियंस, तो ऐसा कैसे हो गया? मतलब कि वहां पर क्रिश्चियन पॉपुलेशन इतनी बड़ी मात्रा में ट्राइबल्स में वो भी, वो कैसे आ गई, वो हमें थोड़ा समझना है। देखो 1891 के पहले जब ये ब्रिटिश के अंदर में नहीं आया था मणिपुर, उसके पहले आप देखोगे तो it was basically, Manipur was basically principality. Principality का मतलब होता है जो प्रिंस के द्वारा रूल किया जाता है। फिर यहां पर जो ब्रिटिशर्स हैं उसको एनेक्स कर लेते हैं और उसके बाद क्या होता है कि वो आप, आपको पता ही है ना, डोमिनियन स्टेटस, मतलब उसको प्रिंसली स्टेट का दर्जा दे दिया जाता है। इस तरह से कई सारे राज्यों में किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो यहां पर क्या है कि ब्रिटिशर्स एक तरह से दिखाना चाह रहे थे कि देखिए हम आपको नॉन इंटरफेरेंस की पॉलिसी दे रहे हैं, मतलब कि आपका ये प्रिंसली स्टेट होगा, जो बाहर की चीजें हैं, जो डिफेंस है, जो फॉरेन कम्युनिकेशन, ये सारी चीजें हमारे ऊपर छोड़िए और इंटरनली जितनी भी चीजें हैं उसमें कोई भी इंटरफेरेंस ब्रिटिश के द्वारा नहीं की जाएगी, ऐसा ब्रिटिशर्स ने प्रॉमिस किया था। लेकिन एक्चुअल में ब्रिटिशर्स जो कहते थे जरूरी नहीं है वो करते भी थे। यहां पर क्या हुआ, उन्होंने क्रिश्चियनिटी की मदद लेकर एक डिवाइसिव गेम खेला। देखो मैं, मैं किसी का विरोध या कोई रिलीजन को लेकर कोई ऐसा टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, मैं जस्ट आपको हिस्टोरिकल जो फैक्ट है, जो चीजें हुई थी उसी के बारे में बता रहा हूं, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, इसमें मेरा कोई ओपिनियन या कुछ भी नहीं है ऐसा। तो यहां पर क्या है, जो Christian Missionaries हैं वो क्या किए, धीरे धीरे आना स्टार्ट कर दिए फ्रॉम 1894। और उसके बाद जब वो अराइव हुए मणिपुर के अंदर तो उन्होंने धीरे धीरे जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना स्टार्ट किया, क्रिश्चियन रिलीजन में कन्वर्ट करना जो है स्टार्ट कर दिया। और ये सारी चीजें कैसे की गई, वही जो ओल्ड प्लेबुक होता है आपका कि जैसे बेसिक मेडिकल फैसिलिटीज दे दो, एजुकेशन दे दो, कुछ कुछ सुविधाएं दे दो, तो वो अल्योरमेंट्स देकर क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने की उस समय कोशिश की गई। इनफैक्ट मैं आपको आंकड़ा भी बताता हूं, 1901 का सेंसस, सेंसस अगर आप देखोगे, मतलब धीरे धीरे क्रिश्चियनिटी जब फैल रहा था तो 8% क्रिश्चियंस 1901 में हो गए थे और 1901 में जो हिंदूज की पॉपुलेशन थी वहां पर 60% के आसपास थी। 1991 उस समय आते आते 1991 तक क्रिश्चियंस की पॉपुलेशन काफी बढ़ गई। देखो क्रिश्चियंस कौन है, बेसिकली ट्राइबल्स। ट्राइबल्स पहले क्रिश्चियंस क्रिश्चियन नहीं हुआ करते थे। जो ट्राइबल्स थे बेसिकली जो, जो नेचुरल पावर्स होती हैं, जैसे सूरज हो गया, रेन हो गया, स्पिरिचुअलिटी पर बिलीव करते थे। लेकिन अब वो क्या है, वो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो गए धीरे धीरे। आप देख सकते हो 1991 आते आते क्रिश्चियंस की पॉपुलेशन मणिपुर में 34% के आसपास हो गई और उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर अब लगभग 30 साल से ज्यादा हो चुके हैं। तो अगर हम डिकेडल ग्रोथ को काउंट करें तो बताया यह जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि क्रिश्चियन की पॉपुलेशन मणिपुर में अब हो गई है लगभग 45%, 45% को भी क्रॉस कर गया है 2021 के अकॉर्डिंगली अगर हम थोड़ा सा अनुमान लगाएं तो। तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ है, एज अ रिजल्ट, मतलब जिस तरह से क्रिश्चियनिटी की पॉपुलेशन बढ़ती गई है, क्रिश्चियंस बढ़ते गए, इसकी वजह से एक और ज्यादा जो सोशल कल्चरल गैप है इतने वर्षों से, वो हिंदू मैतीस और जो ट्राइबल जो क्रिश्चियंस हैं उनके बीच में ये इतना ज्यादा गैप बढ़ता गया। I hope कि अब आपको चीजें क्रिस्टल क्लियर समझ में आ रही होंगी कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। एंड ओवर टाइम ये बेसिकली परमानेंट सोर्स ऑफ जो राइवलरी है, सोशियो पॉलिटिकल राइवलरी, उसमें ये कन्वर्ट हो गया। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा। देखिए, to be fair with tribal population, tribal population का अगर हम पॉलिटिकल पावर देखें तो वो उतना ज्यादा नहीं है। जो पॉलिटिकल एडवांटेज है स्टेट के अंदर मणिपुर में, वो आपको मैतीस के पास ही देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको पता है जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज डिवाइड की जाती हैं वो पॉपुलेशन के आधार पर होता है। तो लगभग 60 जो सीट्स हैं, असेंबली सीट्स हैं मणिपुर में, उसमें से 40 सीट्स ये बेसिकली मैतीस के पास हैं, ठीक है, मैतीस के हाथों में है वैली के अंदर। तो इसकी वजह से क्या है, ऑटोमेटिकली यहां पर अगर हम पॉलिटिकल पावर में देखें, पॉलिटिकल एडवांटेज, वो मैतीस के पास है। और इसीलिए यहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो लगातार आरोप लगाती है कि जब इनकी पॉपुलेशन डोमिनेंट है, इतनी ज्यादा पॉपुलेशन है, तो इनको एसटी का स्टेटस क्यों मिलना चाहिए, ऑलरेडी इनके पास इतना सारा पॉलिटिकल एडवांटेज है। तो आई होप कि अब आप चीजें समझ गए होंगे कि अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें, पॉलिटिकल एडवांटेज, तो वो एडवांटेज किसके पास है, मैतीस के पास है। लेकिन अगर हम लैंड की बात करें, लैंड होल्डिंग की बात करें, वो एडवांटेज ट्राइबल पॉपुलेशंस के पास है, जो क्रिश्चियंस हैं उनके पास है। तो ये आई होप कि आप समझ में आ गया होगा। फिर इसके साथ साथ अभी क्या हो रहा था कि मैं जब इंस्टाग्राम पर आपके कई सारे मैसेजेस चेक कर रहा था, मणिपुर से बहुत सारे मैसेज आए थे, उसमें कुछ लोगों ने एक और इशू रेज किया था, वो था एनक्रोचमेंट का। बेसिकली क्या है कि सरकार जो है, जो इलीगल तरीके से ऑक्यूपाई किया हुआ जो लैंड है, फॉरेस्ट एरिया है, वहां पर उसको वापस लेना चाहती है। और इसके लिए मणिपुर सरकार ने यहां पर मणिपुर फॉरेस्ट रूल 2021 का हवाला दिया है और उसमें यह कहा है कि अगर कोई भी पर्सन अगर एनक्रोच करता है, एनक्रोचमेंट करता है फॉरेस्ट लैंड का, तो सरकार वो खाली करा सकती है। मतलब जो हिल एरियाज मैंने आपको बताया ना बहुत सारा, यहां पर जो फॉरेस्ट एरियाज है वहां पर जो है कई लोगों ने एनक्रोचमेंट कर रखा है। लेकिन जो ट्राइबल पॉपुलेशन है, क्रिश्चियन पॉपुलेशन है, देखिए उनका कहना है कि हमने एनक्रोचमेंट नहीं किया है, हम सेटलमेंट हुए हैं, हम बहुत वर्षों से वहां पर हैं। सरकार का कहना है कि देखिए जो नई जनरेशन है, जो नए लोग हैं जिन्होंने एनक्रोचमेंट किया है, हम उन्हीं को फॉरेस्ट एरिया से खाली करवाना चाहते हैं, हम एनक्रोचमेंट को रोकना चाहते हैं। लेकिन ट्राइबल पॉपुलेशन का कहना है कि नहीं, हमने एनक्रोचमेंट नहीं किया है, हम बहुत वर्षों से उस पर्टिकुलर लैंड पर रहते आ रहे हैं, तो सरकार हमें जहां से ये हटा रही है वो पूरी तरह से गलत है, ये हमारा एंसेस्ट्रल लैंड है। तो वो भी एक बहुत बड़ा इशू और मुद्दा बन गया है। देखिए मैं इस चीज को कंफर्म नहीं कर सकता, लेकिन मणिपुर से जो मेरे पास मैसेज आया था उसमें से कुछ लोगों ने यह भी कहा, दो तीन लोगों ने यह भी कहा कि सर क्या है ना कि यहां पर जो फॉरेस्ट एरिया वहां पर ओपियम वगैरह ग्रो किया जाता है, तो जिसकी वजह से सरकार उसको रोकना चाहती है, तो इसके लिए लोग उस जमीन को खाली भी नहीं करना चाहते, इसलिए भी विरोध हो रहा है। क्या सच्चाई है आप प्लीज कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं जो मणिपुर के लोग हैं। बट आई होप कि अब आपको चीजें जो है काफी अच्छे से समझ में आ गई होंगी कि मणिपुर के अंदर एक्चुअल रीजन, इतने वर्षों से ये जो गैप है, सोशल गैप है, वो क्यों है, क्या है, वो मैं आपको बेसिकली बताना चाहता था। सो आई होप कि चीजें आपको ध्यान में आया होगा। और जाने से पहले आप सभी को एक के लिए क्वेश्चन, क्योंकि हम नॉर्थ ईस्ट की बात कर रहे हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में कौन से राज्य का ये ट्रेडिशनल डांस है, इस डांस का नाम है लाई हरोआबा, ठीक है, ये कौन से स्टेट से बिलोंग करता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।